अपने बोलने का मुकदी उसके लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ बाते बहुत सारी रखी गई है जैसे कि यूट एन वोमेन पाउर की बात की गई है लेकिन जॉब अपरजिनिटीज की जो व्याक्या इस पूरे अभी भासन में है उससे मुझे लगता है कि किसी को संतोस नहीं होगा डाइवर्सिटी और यूनिटी की बात की जाती है लेकिन अगर आप कहें कि दिल्ली के अंदर ही कुछ दिन अंदर ही आपका भासन दिया जाता है जिसमें कि सत्ता अदल के लोग रहते हैं और मुसलमानों और क्रिस्टन पर डंडा बरसाने की बात करते हैं क्रिस्टन कितने हैं 3-4 परसेंट इतने कम परसेंट के लोगों को अगर आप बरदास नहीं कर सकते देश में कौन सिर्फ सब्दों को एड करने से सबका साथ, सबका विकास, सबका पर्यास और सबका विश्वा सिर्फ सब्दों बढ़ाने से जो है ये देश में जो है एकता रोखंटा नहीं हो पाईगी डिजनल नेटवर्क की बात की गई है लेकिन आज भी मैं कह सकता हूँ आएगी तो सामने दल के लोगों के मुह से जो है बहुत जादा बात निकल करके आ जाएगी वहाँ पर हमारे एक विदायक परदीव यादव जी ने अदानी के खिलाफ मोर्चा इसलिए खुला कि यह राज यह सरकार ने कहा था कि 75% जो है लोकल्स को वहाँ पर काम देना होगा रोजगार देना होगा तो उस पे जो है इंकम टैस का रेट पड़ गिया और आज जब इतनी सारी बाते हो रही है तो उसके बाद सरकार के तरफ से इनके उपर ED, CBI और इंकम टैस क्यों नहीं लगाया जा रहा है एक यहाँ पर बात कहेगी कवे कैलाशा means कर्मा is worship and सिवा is कर्मा लेकिन राम का नाम लेते लेते रावन की रहा पे चल गए हैं सब लोग इस पे भी सब लोग को ध्यान देनी की जरूरत है भाद बढ़ता हूँ आपके कहने पर और भी आगे बढ़ता हूँ और भी आगे बढ़ता हूँ कि आपने लिखा कि भी थैंक दा पीपल फर चूजिंग स्टेवल गर्रमेंट फर दा सेकेंड टाइम लेकिन जहाँ जहाँ भी भी बीजेपी की सरकार महीं हैं वहाँ पे आप गिराने का काम करते हो हमारे स्टेट में भी ये परियाशा